अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my kitchen. आज आपके साथ KHUSHKA और KHURMA की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने तीन KG बिरयानी राइस का इस्तेमाल की हूँ। आपको जो राइस पसंद है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़ीरा संबा राइस या बासमती राइस या बुलेट राइस, कौन जो भी चावल आपको पसंद है वो यूज़ कर लीजिए। उसको अच्छी तरह दो से तीन बार वॉश कर लेती हूँ। वॉश करने के बाद आधा घंटे के लिए फ्रेश पानी में भिगवा देती हूँ। तो चलिए एक पैन ले लेती हूँ। तीन KG जितना पतीले में पकेगा वो पतीले को चूल्हा में रखकर सात सौ पचास एम एल ऑयल ऐड कर लेती हूँ। उसमें थोड़ा खड़ा मसाला ऐड कर लेंगे, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, लौंग और इलायची का ऐड की हूँ। इसी के साथ आप मोटी इलायची और हरी स्टार अनीस भी ऐड कर सकते हैं। इसी में आप स्लाइस किया हुआ ऑनियन ऐड करना है। सात सौ पचास ग्राम प्याज है, इसको डालकर अच्छी तरह सौते करेंगे। जब तक प्याज नरम नहीं हो जाता जब तक हम इसी ऑयल में इसको फ्राई कर लेती हूँ। तो चलिए प्याज थोड़ा नरम हो चुका है। इसी में अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करती हूँ सौ ग्राम। ये डालकर इसको भी अच्छी तरह पका लेती हूँ। इसका कच्चापन जाने तक पका लेती हूँ। इसी में हम एक टेबलस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर ऐड करती हूँ। तो ये इसी ऑयल में सात सौ पचास ग्राम स्लाइस किया हुआ टमाटर को ऐड करती हूँ। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर लेती हूँ। फिर से टमाटर नरम होने तक अच्छी तरह पका लेती हूँ। सॉल्ट एडजस्ट कर लें एज़ पर टेस्ट। साइड में हम थोड़ा सा हरा धनिया और फ्रेश पुदीना एक बार वॉश करके रखे थे उसको भी ऐड कर लेती हूँ। एक हरी मिर्च आपको पसंद है फ्लेवर तो ऐड कीजिए, वरना स्किप कर दीजिए। टमाटर नरम होने के बाद एक सौ पचास एम एल दही का इस्तेमाल की हूँ, उसको ऐड कर लेती हूँ।
तो अच्छी तरह चलाते हुए पका लें ताकि नीचे जल ना जाए। तो सारी चीज़ें नरम हो चुका है। अब पानी ऐड करना है। इसी मेजरिंग कप में मुझे चार कप राइस तीन के जी में था, उसी में अब डबल करके आठ कप पानी का इस्तेमाल करती हूँ। ध्यान से पानी का मेजरमेंट रख लीजिए। चार कप के लिए आठ कप पानी इस्तेमाल करती हूँ। इसी मेजरमेंट में आप भी ज़रूर पकाकर ट्राई करिए। अगर आप कम पकाना चाहते हैं तो इसी में आप डिवाइड कर लें। एक के जी पकाना रहा तो 250 ग्राम ऑनियन और 250 ग्राम टमाटर ऐड कीजिए। मेजरमेंट करेक्ट रहेगा। सॉल्ट को इस वक्त टेस्ट करके एडजस्ट कर लें। इसको ढक देती हूँ। बॉईल आने तक वेट करेंगे। साइड में हम खुरमा के लिए एक प्रेशर कुकर ले लेती हूँ। 250 ml ऑयल ऐड कर लेती हूँ। ऑयल हीट होने के बाद थोड़ा सा खड़ा मसाला ऐड कर लेती हूँ। सेम दालचीनी टुकड़ा, लौंग और इलायची को ऐड कर लेती हूँ। तीन मीडियम साइज़ प्याज को इस तरह पेस्ट कर चुकी हूँ। मैं अक्सर सालन में सारी चीज़ पेस्ट करके ऐड करती हूँ। सो इस खुरमा में भी पेस्ट करके ऐड करती हूँ। अगर आपको पेस्ट नहीं पसंद तो इसको कट करके भी ऐड कर सकते हैं। दो से तीन टेबलस्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करती हूँ। इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स कर लें। एक टेबलस्पून सॉल्ट और दो टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल की हूँ। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो तीन टेबलस्पून भी ऐड कर सकते हैं। इस खुरमा में मैं एक के जी चिकन यूज़ करती हूँ। अगर आप चाहें तो मटन भी यूज़ कर सकते हैं या बीफ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक के जी चिकन और हाफ़ हाफ़ के जी ब्रिंजल और पोटैटो यानी कि बैंगन और आलू को इस्तेमाल की हूँ। तो चिकन, आलू और बैंगन तीनों का गलने का टाइमिंग तकरीबन सेम ही है। सो एक इसी चिकन में इन तमाम चीज़ों को ऐड कर लेती हूँ।
अगर आप मटन ऐड करते हैं तो पहले मटन को गला लीजिए, फिर से इन वेजीज को ऐड करें। तो हाफ़ के जी टमाटर को इस तरह पेस्ट कर चुकी हूँ। इसी टमाटर में मैं हरा धनिया और पुदीना सारा चीज़ों पेस्ट कर चुकी हूँ। और एक मीडियम साइज़ नारियल को पेस्ट करके ऐड कर लेती हूँ। इन तमाम चीज़ों को डालने के बाद अच्छी तरह थोड़ी देर पका लें। एक सौ पचास एम एल दही का इस्तेमाल की हूँ और एक नींबू का रस इसमें ऐड कर लेती हूँ। हस्ब ज़रूरत वाटर ऐड कर लें। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना वाटर ऐड कर लें। मैंने चार कप वाटर का इस्तेमाल की हूँ। तो देखिए ग्रेवी का कंसिस्टेंसी थोड़ा सा पतला ही रखी हूँ। इस KHUSHKA को थोड़ा सा ग्रेवी पतला ही रहना है। तो ढककर आपके प्रेशर कुकर और फ्लेम के लायक आप विजिल रख लीजिए। साइड में हम KHUSHKA का अखनी को चेक कर लेती हूँ। तो बॉईल आ चुका है। इसमें हम नींबू का रस डाल देती हूँ। दो दो लेमन का जूस है ये। इसको ऐड करने के बाद चावल ऐड कर लेती हूँ। तो ध्यान से चावल को डालने के बाद दो से तीन बार इसको चलाते रहें ताकि इक्वली चावल पके। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें। फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें और ट्राई करके मुझे कमेंट ज़रूर करिए फ्रेंड्स। अगर मेरे चैनल में आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को साथ ही साथ क्लिक कर दीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो देखिए ये इक्वल हो चुका है, अखनी और चावल इक्वल हो चुका है। इस टाइम हम दम में थोड़ी देर रखना है। लास्ट इंग्रेडिएंट हम घी घी थोड़ा ऐड कर लेंगे। घी का फ्लेवर KHUSHKA में एकदम अच्छा रखता है। तो इसको एक टेन मिनट्स के लिए इस तरह दम दे देती हूँ। तो टेन मिनट बाद तो देखिए हमारा KHUSHKA एकदम खिला खिला यम्मी सा KHUSHKA बनकर तैयार है।
तो चलिए साइड में हम खुरमा को भी चेक कर लेती हूँ। सारा कुकर का प्रेशर रिलीज़ होने के बाद इसको ओपन कर लेती हूँ। तो देखिए परफेक्ट सा खुरमा बनकर तैयार है। इसको गरम गरम सर्व करें। 3KG KHUSHKA और खुरमा आसान से घर ही में आप परफेक्ट से इसी मेजरमेंट के साथ आप बना सकते हैं। ट्राई करके मुझे ज़रूर कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़, बाय।